भारत के अत्यंत लुकप्रिया और यशस्विय प्रधानमंत्री आधनिया नरींदर मोदी जी हमारे बहुती करमठ और परिश्रमी राष्ट्री अध्यक्ष आधनिया हमित शाह जी आदनी राजनाद जी, आदनी अरूंट जी, आदनी थामर्चन जी, आदनी रामलाल जी मीडिया के मित्रों और इस कारकम में उपस्थित मेरे बहुत इसने ही भाईों और बहनों सबसे पहले मैं मीडिया के मित्रों से यह अनुरोज करना चाहूंगी कि हमारे शीर्षक और दूसरे पार्टियों के शीर्षक का अंतर समझें बाकि सभी पार्टियों ने अपना घोशना पत्र प्रस्तुत किया है एकमात्र भारतिये जनता पार्टी है जो संकल्प पत्र लेकर आई है घोशना पत्र लेकर नहीं इसलिए आज हम हमारे सामने घोशनाई करने नहीं आये हैं बलकि इन संकल्पों को पूरा करने का ब्रत लेने के लिए आये और मुझे विश्वास है कि देश हमारी बातों पर इसलिए भरोसा करेगा कि 2014 में जो हमने कहा उससे कहीं ज्यादा करके दिखाया अभी अमिद जी ने कुछ आंकड़े आपके सामने रखे जो पांच वर्षों के विकास को दर्शाते हैं लेकिन मित्रों विकास की गाथा इस सरकार की इतनी लंबी है कि अगर हम सब उसमें कुछ न कुछ जोडते जाएं तो भी वो पूरी नहीं हो सकती है मैं कुछ ऐसे आंकड़े आपके सामने रखना चाहूंगी जो अंतर राश्ट्री जगत में लोगों को चौक आ रहे हैं जब मैं इंटरनेशनल स्वोड़ा से कहती हूँ कि हमने 34 करोड नए बेंक खाते खोले हैं और यह विश्वकास सबसे बड़ा आर्थिक समावेश है तो लोग चौक जाते हैं जब मैं उन्हें पुरानी सरकार की तुलना करके अपनी सरकार का अधियन देती हूँ कि पुरानी सरकार में हमारे आँ 12 किलोमीटर हाइवेस पर डे बनते थे दिन बनते थे और आज 29 किलोमीटर पर डे बन रहे हैं तो वो चौक जाते हैं जब मैं उन्हें बताती हूँ कि हमारे रूर लोड्स पिछली सरकार में 69 किलोमीटर पर डे बनती थी और आज 134 किलोमीटर पर डे बन रही है तो वो चौक जाते हैं जब मैं उन्हें डिजिटल इंडिया के अंदर की प्रगती बताती हूँ, कि पहले हमारे हाँ, केवल 69 गाउं, 59 विलेजिस वर कनेक्टेड विद ऑप्टिक फाइबर, और आज 1,16,000 गाउं में ऑप्टिक फाइबर बिच चुका है, तो वो चौक जाते हैं। जब मैं उन्हें बताती हूँ, कि हमारे देश में कॉमन सर्विस सेंटर पहले 83,000 थे, 83,000 और अब 3,000,000 से ज्यादा बन गए हैं, तो वो चौक जाते हैं। जब मैं उन्हें बताती हूँ, कि पहले देश में मोबाइल पॉन बनाने की केवल दो फेक्ट्रियां थी। आज भारत में 127,000 मोबाइल टेक्टियजा फंक्टिनिंग, तो वो चौक जाते हैं। और जब हम उन्हें बताते हैं कि हमारे देश में Ease of Doing Business का आंकड़ा पहले 142 था, 142 वान लेकिन मोदी जी के नेत्रतु में 65 तंक उपर उचल कर हम अब 77 ने स्थान पर पहुँच गए हैं तो वो चौक जाते हैं और अंतराश्टी जगत के लोग developing countries में विकास शील देशों में शिक्षा और स्वास्त के ख्षेत्र में क्या हो रहा है इसे जानने के लिए बहुत उच्सुख होते हैं जब मैं उन्हें बताती हूँ कि हमारे यां मोदी जी के नेत्रतु में 14 नए एम्ज, 118 मेडिकल कॉलिज, 5000 जनौशदी केंद्र और डेल्ड राइक विलनेस सेंटर विलनेस सेंटर वो चौक जाते हैं और जब मैं शिक्षा के ख्षित्र में उन्हें बताती हूँ कि हमारे यां 14 ट्रिपल आईटी, 7 आईटी, 7 आईएम, 1 एन आईटी 103 केंद्रिय विध्याले और 22 नवुदय विध्याले खोले गए हैं तो वो चौक जाते हैं और इससे भी जादा जो बात मैं अंतर राश्टी स्थर पर बताना चाहती हूँ कि भारत का, प्रभुत्प और भारत की प्रतिष्ठा मोदी जी के नित्रत में जितनी बढ़ी है, उससे पहले कभी नहीं बढ़ी थी और मैं इसका उधारन देना चाहती हूँ पिछले 5 वर्षों में, हमारे प्रभान मंत्री जी को 5 बड़े पुरसकारों से नवा जा गया है सौधी अरब ने अपने यहां का हाइस सिविल और पुरण मंत्री को दिया पलस्टीन ने अपने यहां का सबसे प्रतिष्ठ सबसे बड़ा सिविल और पुरण मंत्री जी को दिया अभी तीन दिन पहले आपने देखा United Arab Emirates ने अपने यहां का Highest Civil Order पिलहन मंत्री जी को दिया South Korea ने अपने यहां का प्रतिशित सोल पीस प्राइज से पिलहन मंत्री जी को नवाजा और साइवत राश की एक संस्था ने जलवाईयो परिवर्तन में अभूत पूर्व काम करने के लिए पिलहन मंत्री जी को Champions of Earth के अवोर्ड और वहां के आयोजेक मान गए कि हम भारत को पाटिसिपेट नहीं कर ले देंगे बिना भाग लिए भारत वहां से अपमानित होकर वापिस लोटा था पचास बरस बाद काल चकर घूमा है अभी जो आबुदावी में OIC की मीटिंग हुई वो उनकी स्वर्ण जैन्ती मीटिंग थी स्वर्ण जैन्ती कॉन्फरेंस थी 50th anniversary और वहां जब उन्होंने हमें invite किया फिर पाकिस्तान ने विरूद किया और अंत में ये लिखके नामा देंगे ये imitation रद नहीं करेंगे तो हम founder member होते हुए भी इसमें नहीं आएंगे और UAE ने उन्हें कहा आपकी मर्जी अगर आप नहीं आना चाहते तो मत आये लेकिन हम भारत के imitation को रद नहीं करेंगे और आप सब ने देखा कि पाकिस्तान की कुरसी खाली थी और भार दी के सारे देशों से उन्होंने इतने अच्छे रिष्टे बनाए हैं कि OIC के 57 देशों में से 56 देशों ने कहा पाकिस्तान नहीं आता तो नहीं आए लेकिन भारत का invitation रद नहीं किया जाएगा इसलिए मैं आज आप से कहने आई हूँ कि देश हमारी हर बात पर विश्वास करेगा पिछले पांच वर्षों के इतिहास में जो credibility जो विश्वस्नियता हमने कमाई हैं उसी के आधार पर हम ये संकल्प पत्र लेकर आएं लेकिन मैं मीडिया के मित्रों से एक और निवेदन करना चाहूंगी जैसे वो शीर्षक का अंतर देखें ऐसे ही वो हमारे संकल्प पत्र की तुलना बाकी पार्टियों के घोशना पत्र से जरूर करें बित्रों हम राष्ट को पूर्ण रूप से सुरक्षित रखने की बात कर रहे हैं और कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों कहता ह हम देशत द्रों को सानून को समाप्त कर देंगे यानि वो देशत द्रों को अपराध मानने से इंकार कर रहे हैं हम राजनतिक स्थिर्टा के नाम पर मजबूर सरकार लाने की वकालत कर रहे हैं और वो गठबंदन के नाम पर मजबूर सरकार बनाने की वकालत कर रहे हैं हम देश में अभूत पूर्व विकास की गंगा बहाने की बात कर रहे हैं और वो विकास के नाम पर पूरी तरह मौन साधे हुए हैं। हम लोग कल्यान के लिए हर वर्ग के कल्यान की बात कर रहे हैं, वो कुछ वर्गों के तुष्टी करण की बात कर रहे हैं। मैं चाहूंगी कि मीडिया के मित्र एक तरफ हमारा संकल्प पत्र रखें, दूसरी तरफ दूसरी पार्टियों का घोशना पत्र रखें, तो उन्हें पता चलेगा कि मोदेजी देश की नब्ज पहचानते हैं, राहूल गांदी देश की नब्ज नहीं पहचानते, बाकी पार् और इस संकल्प पत्र पर आप टिपढ़ी करें दूसरों की तुलना के साथ, ये पुन्हें निवेदन करती हूं, बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्ता